Tejashwi Yadav, Tejashwi Yadav की बेटी कात्यायनी और तेजस्वी के बड़े भैया तेज प्रताप यादव, इन लोगों का बाल जो है वो बाल ऑनलाइन बेचा जाएगा। और हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो इन्होंने तिरुपति बालाजी में भगवान वेंकटेश्वर को अपना बाल चढ़ाया है और भगवान वेंकटेश्वर के चरणों में या उनके मंदिर में अगर आप जाकर पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि हर साल कई लाख किलो बाल दुनिया भर के लोग आकर अपना दान करते हैं, अपना बाल वहां पर चढ़ाते हैं, मुंडन करवाते हैं। और मंदिर इन बालों को कैसे बेचता है? ऑनलाइन तरीके से ई नीलामी होती है, मतलब कि ऑनलाइन बालों की नीलामी होती है, अलग-अलग कैटेगरी में उसको बांटा जाता है। इन तमाम चीजों के बारे में आपको हम आगे बताएंगे। और इसीलिए हमने आपको कहा कि तेजस्वी यादव और उनकी बेटी कात्यायनी का भी बाल वहां पर मुंडन कराया गया है, तो उसको भी एक प्रोसेस से गुजरने के बाद बेचा जाएगा। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले इस तस्वीर को देखिए, तेजस्वी यादव, उनकी बेटी कात्यायनी, दोनों के सर पर बाल नहीं क्योंकि मुंडन हुआ है। हिंदू मान्यता के अनुसार, सनातन धर्म के अनुसार भगवान वेंकटेश्वर के मंदिर में, तिरुपति बालाजी में अपने बालों का दान करना बेहद पुण्य का काम होता है। अब सबसे पहले उस मंदिर के बारे में जानिए। हमने जब पढ़ा तो हमने एक डेटा पाया कि हर साल उस मंदिर में 500 से 600 टन बाल, जो इंसानी बाल है, वो बाल वहां पर चढ़ाया जाता है। आप वहां पर एक प्रतीकात्मक तस्वीर देखिए, बताया जाता है कि 500 से ज्यादा नाई जो वहां पर हमेशा बैठे रहते हैं कि लोगों का हम बाल छिलेंगे, लोगों के बाल का मुंडन करेंगे, क्योंकि मंदिर की मान्यता है, प्राचीन मान्यता कि भगवान वेंकटेश्वर को जो अपना बाल अर्पित करेगा, भगवान वेंकटेश्वर उसके जीवन को सुधार देंगे, भगवान वेंकटेश्वर उसके जीवन को निखार देंगे। अब ऑनलाइन बेचने वाला मामला समझिए, कई दफा इसको लेकर तो कई भक्त कह भी चुके हैं कि हम भगवान को अपने श्रद्धा भाव से बालों को अर्पण करते हैं, लेकिन बाल को बेच दिया जाता है। हालांकि इसका एक और पहलू है कि अगर बाल मंदिर प्रशासन बेचेगा नहीं तो उन बालों के कारण मंदिर प्रशासन को दिक्कत होगी। 500 से 600 टन जब बाल हर साल इकट्ठा होगा तो उन बालों का क्या होगा अगर उसका सही तरीके से इस्तेमाल ना किया जाए, इसका कोई दूसरा उपाय नहीं निकल सकता। अब ऑनलाइन बेचने वाला मामला समझिए, जब तिरुपति बालाजी में कोई आदमी अपना मुंडन कराता है, सबसे पहले आप इतना जानिए कि केवल पुरुष नहीं कराता, छोटा बच्चा नहीं कराता, बल्कि महिलाएं वहां पर विशेष तौर पर अपने बालों का मुंडन कराती हैं। अब होता क्या है, जो भी बालों का मुंडन वहां पर होता है, उन बालों को सबसे पहले उबाला जाता है। कहा जाता है कि गर्म पानी में उबाला जाता है, एक प्रोसेस के थ्रू उसको इसके बाद सुखाया जाता है और इसके बाद उसको अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से स्टोर कर दिया जाता है। एक विशेष टेम्परेचर के अंदर, उस टेम्परेचर के अंदर वो बाल खराब नहीं होता। अब बालों की डिमांड अमेरिका, चीन, यूरोप का जो बड़ा मार्केट है, वहां पर कई सौ करोड़ का मार्केट है, वहां पर बालों का बड़ा डिमांड है। अब तिरुपति बालाजी मंदिर इन बालों को ऑनलाइन तरीके से या ऑफलाइन तरीके से भी बड़े-बड़े जो मार्केट के लोग हैं उन लोगों को बालों को बेचता है। और इन बालों को बेचने के पहले पूरा का पूरा जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस से उसको गुजारा जाता है। हर साल जब हमने पढ़ा तो पता चला कि कई कई करोड़ रुपए का केवल बाल तिरुपति बालाजी मंदिर के द्वारा बेचा जाता है और यह सब बाल उन भक्तों का होता है जो भक्त मंदिर में अपने बाल का मुंडन कराते हैं। तो इसीलिए हमने कहा कि अब तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव, कात्यायनी का बाल भी जब वहां पर मुंडन हुआ है तो उस बाल को इकट्ठा किया गया होगा और ऑनलाइन तरीके से उसको एक प्रोसेस से गुजारने के बाद बेचा जाएगा। हमने सोचा कि ये जरूरी बात आपको बताई जाए कि कैसे मंदिर प्रांगण में जिन बालों का मुंडन होता है उन बालों को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कई कई करोड़ रुपए में मंदिर प्रशासन बेचता है। बाकी आपकी क्या इस पर राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी आएगी सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।